नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का Yatharth Hindi education classes पे, जो कि हिंदी साहित्य की क्लासेस यहाँ पर आपको मिलती हैं और डेली एक नई वीडियोस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की मिलती है। अगर आप हिंदी टीजीटी पीजीटी नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। आज का पहला प्रश्न है, खरगोश के सींग निबंध के लेखक हैं। यहाँ पर देखिए आपको क्वेश्चन में रचना के साथ उसकी विधा भी बताई गई है। यह एक निबंध विधा की रचना है, ठीक है। तो खरगोश के सींग निबंध जो है इसके लेखक बताने हैं कौन है। ऑप्शन है doctor Raghuvansh, Amritlal Nagar, Prabhakar Machwe, doctor Bhagirath Mishra. Right answer है इसके लिए। बहुत ज़्यादा समय न लेते हुए फटाफट हम इन क्वेश्चन को करेंगे। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है प्रभाकर माचवे, जो खरगोश के सींग नाम से निबंध लिखा गया है, यह लिखा गया है प्रभाकर माचवे के द्वारा। अगला प्रश्न है, शब्द और स्मृति किसका निबंध है? यह क्या है? निबंध विधा की रचना है शब्द और स्मृति। किसकी यह रचना है या यह निबंध किसका है बताना है यहाँ पर। तो ऑप्शन देखिए आप, ऑप्शन दिए गए हैं, देखते हैं इसका राइट आंसर। राइट आंसर है ऑप्शन ए निर्मल वर्मा। शब्द और स्मृति है एक निबंध विधा की रचना है और रचना है निर्मल वर्मा जी की। तो इसमें मैं ऑप्शन नहीं बोलूँगी, जिससे कि आप ऑप्शन खुद से देख के आपको आंसर सेलेक्ट करने का टाइम मिल जाए, ठीक है। तो मैं केवल प्रश्न यहाँ पढ़ूंगी। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी को निम्न में से किस निबंध के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? तो साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है हजारी प्रसाद द्विवेदी को, उनकी किस निबंध के लिए यह दिया गया है यहाँ आपको बताना है। ऑप्शन देख लीजिए फटाफट। चलो देखते हैं इसका आंसर क्या है। आंसर है ऑप्शन सी आलोक पर्व। यहाँ पर जितने भी रचनाएं दी गई हैं, ये यहाँ पर जो रचनाएं आपको दिख रही हैं ये सारी रचनाएं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की ही हैं। अशोक के फूल, कल्पलता, आलोक और कुटज सारे हैं। लेकिन आपको यहाँ पर क्या बताना था, जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है कौन से निबंध में, वह निबंध है आलोक पर्व। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा निबंध श्री राम शुक्ल का नहीं है? यहाँ पर अब आपके पास तीन ऑप्शन ऐसे हैं जो कि राम शुक्ल जी की, श्री राम शुक्ल जी की रचनाएं हैं, निबंध हैं और एक उनका नहीं है, वह बताना है। चलिए बढ़ते हैं आगे आंसर की ओर। आंसर है इसका ऑप्शन डी पश्यंती, ठीक है। इसका आंसर क्या है? पश्यंती। यह निबंध श्री राम शुक्ल जी का नहीं है। अंगद का पाँव, यहाँ से वहाँ, मेरी श्रेष्ठ व्यंग्य रचनाएं, यह श्री राम शुक्ल जी की रचनाएं हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, पश्यंती निबंध किसका है? रचना का नाम है पश्यंती, यह बताना है किसका निबंध है।
आंसर देखिए फटाफट। चलिए बढ़ते हैं आंसर की ओर। आंसर है धर्मवीर भारती। यहाँ पर जो पश्यंती आपको निबंध दिया गया है, धर्मवीर भारती जी की रचना है और इसकी विधा क्या है? निबंध है, ठीक है। प्रायः रचनाओं रचनाओं की विधाएँ भी पूछ ली जाती हैं एग्ज़ाम में। तो ये निबंध विधा की रचना है, धर्मवीर भारती की रचना है। अगला प्रश्न है, सूर साहित्य निम्न में किसकी रचना है? सूर साहित्य इनमें से किसकी रचना है? ऑप्शन देखिए फटाफट। चलिए बढ़ते हैं आंसर की ओर। इसमें आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचना है सूर साहित्य। अगला प्रश्न है अज्ञेय वन का छंद। प्रश्न है अज्ञेय वन का छंद किसकी रचना है? इसके रचनाकार बताने हैं। ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर का चुनाव करना है। तो बढ़ते हैं आंसर की ओर, इसका आंसर देखते हैं। आंसर है ऑप्शन ए विद्या निवास मिश्र। जो अज्ञेय वन का छंद है, यह रचना है विद्या निवास मिश्र जी की। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है साकेत एक अध्ययन। साकेत एक अध्ययन किसकी आलोचनात्मक रचना है? यह एक आलोचनात्मक रचना है और बताना है आपको इसमें से किसने यह लिखी है। यह आलोचनात्मक रचना किसके द्वारा लिखी गई है? तो चलिए बढ़ते हैं आंसर की ओर। आंसर है इसका option B doctor Nagendra. Doctor Nagendra के द्वारा लिखी गई रचना है साकेत एक अध्ययन। साकेत एक अध्ययन यह रचना लिखी गई है डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा। साकेत एक रचना का नाम है, आपको पता ही होगा साकेत प्रसिद्ध रचना किसकी है, कमेंट कीजिएगा। और जो साकेत एक अध्ययन नाम से रचना है, आलोचनात्मक रचना है, यह डॉक्टर नगेंद्र जी ने लिखी है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नई कविता में मुक्तिबोध की स्थिति वही है जो छायावाद में निराला की थी। यह कथन निम्न में से किस विद्वान का है? यहाँ पर बताना है यह कथन किस विद्वान का है कि नई कविता में मुक्तिबोध की स्थिति वही है जो छायावाद में निराला की थी। देखिए आंसर इसका फटाफट। चलिए बढ़ते हैं आंसर में, देखते हैं इसका आंसर क्या है। आंसर है option A doctor Namvar Singh. Doctor Namvar Singh ji का यह कथन है कि नई कविता में मुक्तिबोध की स्थिति वही है जो छायावाद में निराला की थी। अगला प्रश्न देखते हैं कि अगला प्रश्न है, कमलेश्वर की आत्मकथा कितने भागों में प्रकाशित हुई? कमलेश्वर ने आत्मकथा लिखी है, इसके कितने भाग प्रकाशित हुए हैं, यहाँ बताना है आपको।
तो चलिए बढ़ते हैं इसके आंसर में। देखते हैं आंसर। आंसर है ऑप्शन बी, तीन। कमलेश्वर की जो आत्मकथा है तीन भागों में प्रकाशित हुई। आगे प्रश्न है, अर्धकथानक निम्न में किसकी आत्मकथा है? अर्धकथानक आत्मकथा विधा की रचना है, आत्मकथा विधा की रचना है, किसकी आत्मकथा है? ऑप्शन दिए हैं और फटाफट इसका आंसर देखिए कि क्या होगा। चलिए बढ़ते हैं आंसर में। आंसर है इसका ऑप्शन ए बनारसी दास जैन। अर्धकथानक की रचना है, आत्मकथा किसकी है? बनारसी दास जैन की। अर्धकथानक यह आत्मकथा विधा की रचना है, आत्मकथा विधा की रचना है और बनारसी दास जैन की आत्मकथा है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी हिंदी की पहली दलित आत्मकथा मानी जाती है? यहाँ पर क्या बतानी है? दलित आत्मकथा, जो कि हिंदी की पहली दलित आत्मकथा है। तो देखिए फटाफट से ऑप्शन इसके लिए। चलिए बढ़ते हैं आंसर में, देखते हैं आंसर क्या है। आंसर है ऑप्शन ए, अपने अपने पिंजरे। यहाँ जो आपकी दलित आत्मकथा, पहली दलित आत्मकथा है, वह है अपने अपने पिंजरे। अगला प्रश्न है, भारतेंदु युग को, जो भारतेंदु युग है इसे नई धारा प्रथम उत्थान, यह नाम किसने दिया? भारतेंदु युग को नई धारा प्रथम उत्थान, यह किसने इनमें से यह नाम दिया है? तो चलिए बढ़ते हैं आंसर में। आंसर है इसका ऑप्शन डी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है, उसमें नई धारा, जो रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखा है उसमें नई धारा प्रथम उत्थान भारतेंदु युग को इन्होंने नाम दिया है। अगला प्रश्न है, आनंद अरुणोदय कविता किसके द्वारा लिखी गई है? यह क्या है? कविता। आनंद अरुणोदय यह है कविता, तो किसके द्वारा यह लिखी गई है? ऑप्शन है, तो चलिए देखते हैं आंसर इसका। राइट आंसर है ऑप्शन बी बद्री नारायण चौधरी। यहाँ पर आंसर कुछ गलत हो गया है, ठीक है, बद्रीनाथ हो गया है ये, ये बद्रीनाथ नहीं है, यहाँ पर है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। इसका आंसर है बद्री नारायण, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन के द्वारा आनंद अरुणोदय कविता लिखी गई है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्न में कौन कवि द्विवेदी युग से संबंधित नहीं है? यहाँ पर कुछ कवि हैं और कोई एक ऐसा है जो कि द्विवेदी युग से संबंधित नहीं है। ध्यान देना है आपको, यहाँ नहीं वाला पूछा गया है, तो फटाफट से देखिए आंसर बताइए।
चलिए बढ़ते हैं राइट आंसर में और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी नवनीत चतुर्वेदी। नवनीत चतुर्वेदी ये द्विवेदी युग से संबंधित नहीं है। यहाँ क्या पूछा है? द्विवेदी युग से संबंधित जो नहीं है। तो बाल मुकुंद गुप्त, नाथुराम शर्मा शंकर, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, ये सारे ही द्विवेदी युग के कवि हैं। जो नहीं है वह है नवनीत चतुर्वेदी। तो देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, श्रीधर पाठक की रचना कश्मीर सुषमा किस भाषा में लिखी गई है? यहाँ आपको श्रीधर पाठक की जो रचना कश्मीर सुषमा है, इसकी भाषा बतानी है, कौन सी भाषा है? आंसर आपने सेलेक्ट कर लिया होगा तो चलिए देखते हैं answer. Right answer option B है ब्रजभाषा। जो कश्मीर सुषमा इनकी श्रीधर पाठक की रचना है, यह लिखी गई है ब्रजभाषा में। अगला प्रश्न है, यशोधरा खंडकाव्य के रचयिता कौन है? यशोधरा एक खंड काव्य है। यह रचयिता बताने हैं इसके। तो चलिए देखते हैं राइट आंसर। राइट आंसर है ऑप्शन ए मैथिली शरण गुप्त। यशोधरा जो खंडकाव्य लिखा है, यह लिखा गया है मैथिली शरण गुप्त के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मृगी दुख मोचन के रचयिता हैं। मृगी दुख मोचन यह रचना किसकी है? देखिए फटाफट से आंसर क्या है इसका। चलिए तो देखिए इसका आंसर क्या होता है। दुखी मृगी दुख मोचन का इसका आंसर है ऑप्शन डी लोचन प्रसाद पांडे। जो मृगी दुख मोचन है, यह रचना है लोचन प्रसाद पांडे जी की। अगला प्रश्न है, सत्यनारायण कविरत्न ने लॉर्ड मैकाले की मैकाले की रचना का लॉर्ड मैकाले की रचना होरेसस है जो, इसका किस भाषा में अनुवाद किया है? सत्यनारायण कविरत्न ने लॉर्ड मैकाले की रचना होरेसस का किस भाषा में अनुवाद किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी ब्रजभाषा। ब्रजभाषा में सत्यनारायण कविरत्न ने लॉर्ड मैकाले की रचना होरेसस का अनुवाद किया। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में किस लेखक को भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी के रूप में जाना जाता है? अर्थात कि भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के बीच में कौन से कवि आते हैं? ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर। राइट आंसर है बाल मुकुंद गुप्त। जो बाल मुकुंद गुप्त हैं, इन्हें भारतेंदु युग का और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी के रूप में जाना जाता है बाल मुकुंद गुप्त को। तो इसी के साथ आज की ये क्लास हमारी ही बैंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। क्वेश्चन यूजफुल लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।